Hello friends, welcome back. This is Kriti Verma. Welcome to my channel Biology Byte. आज का टॉपिक है पपीते से Miscarriage। बच्चा होने के बाद किन किन बातों का ख्याल रखें, बच्चा होने से पहले किन किन बातों का ख्याल रखें, डॉक्टर से क्या क्या पूछें, क्या खाएं, कौन सी एक्सरसाइज करें। बच्चों से जुड़े सवाल का सच में कोई अंत नहीं है, पर कहीं से तो शुरुआत करनी ही होगी ना। तो चलिए करते हैं शुरुआत और आज हम समझते हैं बच्चा होने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। आप प्रेग्नेंट ना भी हो और आपका खट्टा खाने का मन कर जाए तो आपको प्रेग्नेंट मान लिया जाता है। अरे भाई, pregnancy में हर किसी का खट्टा खाने का मन नहीं करता है। वैसे कुछ स्टडीज़ दिखाती है कि क्रेविंग्स तब होती है जब बॉडी में किसी न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी हो, और pregnancy में क्योंकि न्यूट्रिएंट्स का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है, इसीलिए डॉक्टर आपको सप्लीमेंट्स लेने को कहते हैं, मल्टीविटामिन्स, आयरन, कैल्शियम वगैरह वगैरह। जिन महिलाओं में इन न्यूट्रिएंट्स का पूरा बैलेंस नहीं होता है उन्हें अक्सर क्रेविंग्स नहीं होती है। वैसे एक और वजह भी है क्रेविंग की, और वो है हॉर्मोन्स। आपने नोटिस किया होगा पीरियड्स होने से ठीक पहले भी किसी का चाट खाने का मन होने लगता है तो किसी का आइसक्रीम। वजह हॉर्मोन्स। एक चीज़ है जिसकी आपको चाहे कितनी भी क्रेविंग हो बट आपको कोई खाने नहीं देगा, और वो है पपीता। कच्चा पपीता और पका पपीता, क्या फ़र्क है दोनों में? तो चलिए डॉक्टर से समझते हैं। डॉक्टर के अनुसार सिर्फ कच्चे पपीते की मनाही है, पके पपीते की नहीं। आपका पपीता खाने का मन है बेशक खाएं, लेकिन अपने डॉक्टर से भी ज़रूर पूछ लें कि कब, कैसे और कितना पपीता खा सकती हैं। बट इस बात का आप ध्यान रखें कि पपीता कच्चा नहीं होना चाहिए, आप पका हुआ पपीता बस खा सकती हैं। चलिए देखते हैं और क्या-क्या खा सकती हैं आप। मिर्च मसाले खाने में भी कोई दिक्कत नहीं आती अगर आपको पहले से इसकी हैबिट है तो। तो pregnancy के दौरान इसकी बदलाव की कोई ज़रूरत नहीं है। लोग सिरके को भी अवॉइड करने को कहते हैं, इससे भी कोई परेशानी नहीं होती। हाँ, बट किसी भी चीज़ का लिमिट से ज़्यादा यूज़ करें तो वो हार्मफुल होता है। और हाँ, अगर अंडा खाना पसंद है तो इस बात का ध्यान रखें कि अंडा पूरी तरह पका हो। कच्चे अंडे में, कच्चे मांस और मछली में हानिकारक बैक्टीरिया होते हैं। ठीक से पकाने पे ये मर जाते हैं। कुछ मछलियों में मरकरी यानी पारे की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, ये बच्चे के डेवलपमेंट पे असर डालता है, तो इससे दूर रहना चाहिए। मछली खाने का मन है तो डॉक्टर से पूछ लीजिए कि कौन सी सही है और कौन सी नहीं।
और ये भी पूछिए कि कितना खाएं। डॉक्टर के अनुसार सिर्फ दो टोस्ट और मुट्ठी भर ड्राई फ्रूट्स से ही आपकी कैलोरीज की नीड पूरी हो जाती है और इसकी ज़रूरत भी सिर्फ आखिरी महीनों में है। कमाल है ना? हमें तो कहा जाता है कि लड्डू खाओ, घी खाओ, गुड़ खाओ, बस खाओ खाओ खाओ, खा खा कर वज़न बढ़ाओ। वज़न बढ़ना ज़रूरी है, लेकिन उसकी भी लिमिट है। pregnancy में कितना वज़न बढ़ना चाहिए ये आपके बीएमआई पे डिपेंड करेगा, यानी pregnancy के पहले आपके वेट और हाइट पे। लिमिट से ज़्यादा वज़न बढ़ने से समय से पहले लेबर पेन उठने का खतरा बढ़ जाता है। ऐसे में बच्चे की जान भी जा सकती है, इसलिए दोगुना तो बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। हर pregnancy अलग होती है। पाँच से अठारह केजी तक का वज़न बढ़ना नॉर्मल रेंज में माना जाता है, बट बात जब वज़न की आती है तो हम इसे हमेशा लुक से जोड़ देते हैं। ये आजकल की लड़कियों को तो सिर्फ फैशन ही करना है, फिगर मेंटेन करनी है, इनमें जान ही नहीं है। वज़न ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, ऐसा इसलिए नहीं कहा जाता क्योंकि आप pregnancy में सुंदर दिखें। ये वार्निंग इसलिए दी जाती है कि आपकी और आपके होने वाले बच्चे की सेहत पर बुरा असर ना पड़े। ये इसलिए ज़रूरी है ताकि pregnancy के दौरान आपका बीपी नॉर्मल रहे, ताकि आपको जेस्टेशनल डायबिटीज़ ना हो। जेस्टेशनल डायबिटीज़ ये ऐसा डायबिटीज़ है जो सिर्फ pregnancy के दौरान होता है। अक्सर महिलाएं अपना ब्लड टेस्ट नहीं करवाती हैं तो उन्हें इस बारे में मालूम ही नहीं चलता। तो pregnancy में आपके शरीर को ज़रूरत है खूब सारे फल की, खूब सारी सब्जियों की, थोड़े बहुत घी मक्खन की भी और थोड़ी बहुत एक्सरसाइज की भी। लेकिन थोड़ी बहुत मतलब एग्जैक्टली कितनी? डॉक्टर की सलाह है कि वीक में कुल ढाई घंटे एक्सरसाइज करें, रोज़ लगभग आधा घंटा। इस बात का ख्याल रखें कि एक्सरसाइज के दौरान आपकी सांस ना फूले। आपका वर्कआउट इतना हल्का होना चाहिए कि आप एक्सरसाइज करते हुए भी बात कर सके। और हाँ, लेटे-लेटे एक्सरसाइज ना करें और ना ही ऐसी कोई भी एक्सरसाइज करें जिससे सीधे पेट पर दबाव पड़े। आपका किसी के साथ कोई कंपटीशन नहीं है, आपको किसी को कुछ भी प्रूफ नहीं करना है। अगर pregnancy से पहले आपको स्विमिंग या वर्कआउट की आदत है तो इसे pregnancy में भी कंटिन्यू करें, बस कुछ नया शुरू मत कीजिए। और अगर आप पहले कुछ भी नहीं करती थी तो वॉक कीजिए, लेकिन उतना ही जितने में आप कंफर्टेबल हैं।
खुद को फोर्स मत कीजिए। साथ ही अपने डॉक्टर से पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइजेस के बारे में ज़रूर पूछिए। पेल्विक फ्लोर बॉडी का वो हिस्सा है जिसमें ब्लैडर, यूटेरस, वजाइना और रेक्टम होते हैं। ये मजबूत होगा तो डिलीवरी में भी आसानी होगी। साथ ही pregnancy के दौरान एक्सरसाइज करने से पोस्टपार्टम डिप्रेशन से भी बचा जा सकता है। तो कंक्लूज़न ये है कि pregnant women को दो लोगों के लिए खाने की ज़रूरत नहीं है। अपने डाइट में कोई बदलाव करने से पहले डॉक्टर से इस बारे में बात करें। जब तक डॉक्टर ना कहे तब तक बेड रेस्ट भी ना करें और सही मात्रा में एक्सरसाइज करेंगी तो आपको और बच्चे को दोनों को ही फ़ायदा होगा। तो अपनी सेहत का रखें ख्याल। Hope so this video will be helpful for you. Thanks for watching and don't forget to subscribe my channel. Thank you.